नमस्कार दोस्तों, मैं दिल्ली से Shubham स्वागत करता हूं आप सभी का इस नई वीडियो में। जैसे कि आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका फ़ोन खो गया तो उसको ब्लॉक कैसे करें। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करके हमारी मेहनत को सफल करें। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर हमारा फ़ोन कई बार हो जाता है, खो जाता है या कोई चुरा लेता है या घर में कहीं रखा रहता है तो हमें डर लगता है। उसमें हमारे फ़ोटोज़ होते हैं, डेटास होते हैं, बैंक डिटेल्स होते हैं, जिसके हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी होता है और हम ये चाहते हैं कि ये जानकारी किसी के पास ना जाए, सिर्फ हमारे पास रहे। अगर फ़ोन हमारे पास रहता है तो कोई उसमें से देख नहीं सकता। अगर वो खो जाता है, बाई चांस गुम हो जाता है, तो हमें डर लगता है कि वो चीज़ वो ले ना ले, उसके साथ कोई फ्रॉड ना करे। तो इसके लिए एक वेबसाइट है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर बाई चांस भगवान ना करे ऐसा हो, आपका फ़ोन खो जाए, सपोज़ करो, मान लेते हैं किसी का फ़ोन, किसी एक पर्सन का फ़ोन खो गया है, उसको हम वो चाह रहा है कि अब उसमें डेटास थे, मेरे फ़ोटोज़ थे, मेरे बैंक डिटेल्स थे, उसको मैं कैसे ब्लॉक कर दूं जिससे कोई यूज़ ना करे। इसके लिए आपको एक वेबसाइट पर जाना है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए आपको मैं लाइव प्रूफ के साथ दिखाता हूँ कैसे अपने फ़ोन को ब्लॉक करें। अगर आपका फ़ोन मिल जाता है, आप कोई चुराता नहीं है तो उसे अनब्लॉक कैसे करें। इससे पहले अगर आपका फ़ोन खो गया है तो एक FIR करना पड़ेगा। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, पुलिस स्टेशन जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे FIR हो जाएगा। FIR कैसे करें वो आपको मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। अभी फ़िलहाल के लिए मैं ये बताता हूँ कि उस वेबसाइट पर जाके क्या-क्या हमें इन्फॉर्मेशन देनी होती है, तब कैसे हम उसे ब्लॉक कर सकते हैं, कैसे अनब्लॉक कर सकते हैं। बाकी मैं FIR कैसे करते हैं, ऑनलाइन FIR घर बैठे किसी भी चीज़ का, वो आपको मैं अगली वीडियो में बताऊँगा। चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे।
तो हमें सिंपली अपने ब्राउज़र में जाना है, कोई से भी क्रोम ब्राउज़र हो या फ़ोन का अपना हो, एम आई का फ़ोन होगा तो एम आई ब्राउज़र होगा, उसमें उस पर क्लिक करना है। मैंने इसका लिंक आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। और इससे पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आपकी जो सिम कार्ड जो उस फ़ोन में लगी हुई है, जो खो चुका है, तो उसकी एक डुप्लीकेट सिम कार्ड आप जो है, जो जिस कंपनी की सिम है वहाँ से निकलवा लें। जैसे कि एयरटेल की है तो एयरटेल के सर मतलब जो शोरूम होता है वहाँ से, कुछ ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा, दस पचास रुपये लेगा और वो एक कॉपी सिम कार्ड आपको दे देगा। निकलवा लेके सिम जब आप उसी नंबर से, अलग नंबर से नहीं, जिस नंबर से आप, जो नंबर आपने उस फ़ोन में लगाया था उसी नंबर, वही सेम टू सेम वही नंबर, उसको जाके इतना बोलना है कि मेरा सिम फ़ोन खो गया है, मुझे वही नंबर फिर से चाहिए, तो वो आपको वो नंबर दे देगा। तो चलिए आगे क्या करना है वो बताता हूँ। यहाँ पे आ जाएंगे, देख सकते हैं आप, दूरसंचार विभाग डिपार्टमेंट का ये है साइड है उसकी। तो आपका फ़ोन खोया है, तो मैं तो आपको थोड़ा बैक करके दिखा देता हूँ। ये मैंने पहले खोल लिया था। आपको मैंने जो लिंक दिया है चैनल के डिस्क्रिप्शन में, आप उस पर टैप करेंगे तो आप यहाँ आ जाएंगे। आपको ब्लॉक फ़ोन करना है ना, अनब्लॉक तो नहीं करना, अभी आपको ब्लॉक करना है। अभी आपको लॉस्ट मोबाइल हुआ है तो आपको लॉस्ट मोबाइल पे क्लिक करना है। तो ये मैंने ज़्यादा देर टैप कर दिया। लॉस्ट मोबाइल पे क्लिक करेंगे, ऐसा कुछ खुल के आएगा आपके सामने।
तो अब हमें यहाँ पे डिवाइस की इंफॉर्मेशन देनी है। उसमें मोबाइल नंबर कौन सा था, पहला मोबाइल नंबर डाल देंगे उसमें, ठीक। और फिर उसके बाद अगर वो डुअल डुअल सिम वाला फ़ोन था तो दूसरा दूसरा नंबर जो दूसरी सिम जो उसमें लगी हुई थी उसका नंबर, और फिर पहला ईएमआई नंबर डालेंगे इसमें। अगर डुअल सिम वाला है तो दूसरी सिम का ये ईएमआई नंबर डालेंगे और फिर ब्रांड सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट ब्रांड है, एप्पल हो सकता है, एम आई हो सकता है, सैमसंग हो सकता है, जिस ब्रांड का आपका फ़ोन था वो सिलेक्ट करना है यहाँ पे। फिर यहाँ पे सिलेक्ट मॉडल, आपका मॉडल कौन सा था, वाई टू था, वाई थ्री था या आईफोन इलेवन प्रो था, जो था आप सिलेक्ट कर सकते हैं, या या वीवो वाई तिरपन था, जो था सिलेक्ट कर लेंगे। फिर नीचे में आएगा इनवॉइस का, बिल का। अगर आपके पास बिल है तो आप यहाँ से वो बिल अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। अभी मेरे को करना नहीं है इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। आपके पास अगर बिल है तो कर दो, अदरवाइज़ कोई बात नहीं है। फिर आपका मोबाइल कहाँ पे खोया है तो वहाँ इस पर उसका नाम लिख देंगे, इस एरिया में खो खोया है मेरा फ़ोन। और फिर ये आता है डेट टाइम, डेट मतलब कितने तारीख को कितने बजे, एग्जैक्ट तो हमें पता नहीं होता तो एक दो घंटा आगे पीछे लिख सकते हैं। और आपका स्टेट क्या है, दिल्ली, बिहार, असम, धार क्या लिखा है, दादरा नगर, जहाँ भी हो, चंडीगढ़, जहाँ से भी हो आप, वो कर देना है। और फिर यह है सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, कौन से डिस्ट्रिक्ट से हैं आप। फिर आपके नियर बाय जो पुलिस स्टेशन है उसे मतलब यहाँ पे एंटर करना है, कोई सा भी हो आपके पास जो पड़ता हो, जहाँ आपका पुलिस स्टेशन है। फिर है ये पुलिस कंप्लेंट नंबर, तो मैंने आपको FIR के लिए अभी नहीं बताया है, FIR के लिए मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था। तो वहाँ पे जो उसका कंप्लेंट नंबर मिलता है, एक FIR के ऊपर में लिखा रहता है, तो वही कंप्लेंट नंबर यहाँ पे लिखना है। फिर वो जो आपको एक कुछ रिसिप्ट देता है पुलिस वाले, मतलब तो आपको रिसिप्ट देते हैं कि आपने कंप्लेन करी है, तो उसको यहाँ से अपलोड करना है, ठीक। अगर आपको एक नहीं, एक कई मतलब दो तीन करना है तो ऐड मोर कंप्लेन पे क्लिक कर सकते हैं आप। फिर वॉर्नर का नेम, फ़ोन किसके नाम से था, वॉर्नर कौन था उसका। फिर उसके बाद वॉर्नर का एड्रेस, बंदा कहाँ रहता है, मतलब पर्सन कहाँ रहता है। और आइडेंटिटी से अपलोड, मतलब आइडेंटिटी मतलब उसका कोई एक आईडी प्रूव करना है, Aadhaar card, PAN card, voter ID card, driving licence, other identity, मतलब कुछ भी डाल दो। आधार कार्ड तो आजकल सबके पास होता है, और PAN card, voter ID card. और इसमें आप एक नंबर डाल सकते हैं, आइडेंटिटी का नंबर डाल सकते हैं, डाल सकते नहीं है, डालना है। एक ईमेल डालना है इसमें जो उस फ़ोन में चल रहा है या जो आप जिस पर अवेलेबल हैं आप। और आपके एक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, जो मोबाइल नंबर आपने ऊपर डाला होगा वही मोबाइल नंबर नीचे भी आ जाएगा अपने आप। गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन पे ओटीपी जाएगा, उसे फिल करके यहाँ पे ये जो मैंने इसे हटा दिया, इसे वापस टिक लगा दिया, सबमिट कर दूंगा तो आपके पास एक रिसिप्ट आ जाएगी, उस रिसिप्ट को आप रख सकते हो। ठीक, बस इतना सा प्रोसेस था इसका। और इसके बाद अगर आप चाहते हो कि मेरा फ़ोन ब्लॉक हुआ या ना हुआ तो उसका स्टेटस कैसे देखें, अभी किस पोजीशन में हमारा फ़ोन, तो बैक आएंगे, चेक रिक्वेस्ट स्टेटस लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से, और इसमें आएगा रिक्वेस्ट नंबर, आपको एक रिक्वेस्ट नंबर मिलेगा जो मैंने बताया था, रिसिप्ट आएगा, उसको स्क्रीनशॉट मार के कैसे भी रख सकते हो आप। तो रिक्वेस्ट आईडी इसमें डाल देनी है, ठीक है, और सबमिट करके आप चेक कर सकते हैं कि मतलब कितना हुआ कितना नहीं हुआ, ठीक है। और ये अनब्लॉक मोबाइल, जैसे कि मानो आपका फ़ोन मिल जाता है, आपने घर में ही कहीं रख दिया था, आपको लगता है कि खो गया था तो इसीलिए आपने कर दिया, तो यहाँ पे आप अनब्लॉक भी कर सकते हैं उसे। उसके लिए आपको करना होगा रिक्वेस्ट आईडी डालनी होगी जो आपको मिलाएगा, जो आप फॉर्म को फिलअप करोगे तो लास्ट में, जैसे मैंने अभी बताया था आपको वो, और आपने आप क्या मोबाइल नंबर डाला था वो मोबाइल नंबर, अनलॉक रीज़न, आप कुछ भी रीज़न लिख दो कि भाई मेरा मोबाइल मिल गया या कुछ भी जो रियल है वो लिख देना, mobile number, get OTP, submit कर देना, हो जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अगर अच्छी नहीं लगती तो डिसलाइक करें। दोनों ही केस में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी रिलेटेड टेक रिलेटेड वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूँ। चलिए फिर मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।